आपका लिमिट वन से two one upon x minus one upon two x square e की पावर टू एक्स, इसको इंटीग्रेट करना है। तो let I equal to, ये जो माइनस है इसको अलग अलग कर लेते हैं, लिमिट वन से two one upon x into e की पावर टू एक्स, फिर माइनस इंटीग्रेट वन से लिमिट टू और one upon two x square e की power two x d x. मैंने क्या किया, दोनों को अलग अलग कर दिया। अब मैं इसको सोल्व करूँगा क्योंकि वन अपॉन एक्स का integration one upon x square ही होता है, तो मैं इसको करूँगा और इसको सबसे इसको ऐसे लेके चलेंगे साथ साथ, तो ये आपका हो जाएगा फर्स्ट सेकंड, ये पहला और ये दूसरा, क्योंकि आईलेट के अकॉर्डिंग ई को सेकंड मानते हैं। तो लिमिट वन से two one upon x first ऐसा कैसा ही सेकंड का करेंगे तो ई की पावर टू एक्स का ई की पावर टू एक्स ही आता है और टू एक्स है तो नीचे अपॉन में टू आ जाएगा। माइनस पहले का डिफ्रेंसिएशन वन अपॉन एक्स का डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो ये हो जाएगा आपका minus one upon x square. दूसरे का डिफरेंस integration ई की पावर टू एक्स का integration करेंगे तो ई की power two x upon two मिल जाएगा हमें और डी एक्स, और लिमिट यहाँ पे वन से टू और यहाँ पे लिमिट वन से टू और माइनस वन से two one upon two x square e की power two x d x. यहाँ पे हम लिमिट यूज करेंगे, पहले अपर लिमिट, तो ये आपका one upon two into two e की पावर टू इंटू टू, फिर lower limit one upon one into two e की पावर टू इंटू वन। ये हमने लिमिट यूज करी, यहाँ पे माइनस माइनस प्लस वन से two one upon two x square e की power two x d x और minus one upon two one upon two x square e की power two x d x. यहाँ पे देखिए प्लस ये माइनस सेम है, कैंसिल हो जाएंगे दोनों। यहाँ पे हो जाएगा टू टू या फोर, तो ई की power four upon four minus e की पावर टू अपॉन टू, और ये हमारा आंसर हो जाएगा। इसमें दोस्तों क्या है ना, हम ये देखते हैं कि इसका अगर ये डिफ्रेंसिएशन यहाँ पे रखा हुआ है, इसका डिफ्रेंसिएशन यहाँ पे है, तो हम सिर्फ इसको सोल्व करते हैं जिसका डिफ्रेंसिएशन है, और अब बाकी हमें सेम मिल जाएगा, वो कैंसिल, और ये हमारा आंसर हो जाएगा।